सेटअप करते हैं, ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। इस वीडियो में हम देखेंगे आखिरकार ये प्रोजेक्ट तो क्रिएट हमारा हो गया था, बट ये सारी चीज़ें है क्या और प्रोजेक्ट क्या है एंड ऑल, ये सारी चीज़ें क्या है, क्योंकि ये आपका जानना बहुत ज़रूरी है कि ये सारी चीज़ें क्या है एंड ऑल, ठीक है। सबसे पहले हम इससे स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा आईडी है, एंड्रॉयड स्टूडियो एक हमारा आईडी है जो कि एंड्रॉयड रिकमेंड करता है इसे यूज़ करना, और भी क्योंकि आपकी सारी चीज़ें इसमें अवेलेबल मिल जाती है, ठीक है। आईडी का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, यानी कि इंटीग्रेटेड यानी कि सारी चीज़ें जो भी आपको डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है वो सारी चीज़ें इंटीग्रेट होगी एक जगह पर, डेवलपमेंट वहाँ पे आप कर सकते हो और एक ऐसा एनवायरनमेंट बिल्ड होगा, तो that is IDE. तो एंड्रॉयड स्टूडियो हमारा आईडी है। फाइल व्यू एंड ऑल ये सारी चीज़ें हैं, रन बिल्ड वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। फाइल में अगर हम आते हैं तो हमारे पास न्यू फाइल में हमारे पास न्यू है, ओपन है, प्रोफाइल और डिबग एपीके एंड ये सारी चीज़ें हैं। कोई भी नई चीज़ें अगर आपको नई Flutter की प्रोजेक्ट बनानी है तो न्यू पे जाना है, Flutter प्रोजेक्ट पे क्रिएट करना है। अगर आप सिर्फ न्यू प्रोजेक्ट पे क्रिएट करोगे तो ये सिंपल एंड्रॉयड का प्रोजेक्ट आपके पास ये क्रिएट करके दे देगा, ठीक है। तो ये सारी ऑप्शंस एंड ऑल इसमें है, धीरे धीरे हम सारी चीज़ें सीखते चलेंगे। अभी मेन हमारा जानना इंपॉर्टेंट है Flutter का प्रोजेक्ट क्या है। Flutter में ये हेलो वर्ल्ड नाम का हमने जो प्रोजेक्ट क्रिएट करा था पिछले बार में, ये प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट में हमें इतनी फाइल्स मिली है, dart tool, idea, Android, build, iOS, library, test and ये सारी pubspec dot Y M L. Main आपका जो काम रहता है वो लिब में होता है, लाइब्रेरी में होता है। इसमें जो मेन डॉट डार्ट आपका फाइल होता है, ये जो फाइल खुल रखा है ये आपका मेन फाइल होता है। इससे ही आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होता है, आपके ऐप को पता लगता है कौन सा प्रोग्राम एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। आईओएस में आओगे तो मेनली एप्पल से रिलेटेड सारी चीज़ें इसमें होंगी। तो एप्पल में जब भी आप वर्क करोगे तो उसके रनर में जाकर जो भी चेंजेस एंड ऑल होंगे वो सारे इस जगह से होंगे, ठीक है। बिल्ड में आओगे तो आपने जो अभी बिल्ड करा, ये जो प्रोग्राम अभी हमारा बिल्ड हुआ है ये बिल्ड में हमें दिखता है, ठीक है। अगर एंड्रॉयड में आए तो एंड्रॉयड की सारी चीज़ें, अब जब आप एंड्रॉयड का एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हो जो सिंपल प्रोजेक्ट होता है उसमें आप आओगे तो एंड्रॉयड में देखोगे ऐप होगा, ग्रेडल होगा, ऐप के अंदर जाओगे तो एंड्रॉयड मैनिफेस्ट, ये सोर्स मेन में जाओगे Android manifest dot X M L, Java, resource, Kotlin, ये सारी चीज़ें आप सिंपल प्रोजेक्ट क्रिएट करते हो तो एंड्रॉयड का अवेलेबल होता है। तो Flutter क्या है? Flutter एक हाइब्रिड प्लेटफॉर्म है, it's not native platform. Native platform क्या होता है? एंड्रॉयड का क्रिएट किया तो उसमें जावा के ही सारी चीज़ें क्रिएट हुई हैं, मतलब ये फोल्डर आपको सिर्फ मिलेगा। आईओएस का कर रहे हो तो आपको सिर्फ ये फोल्डर मिलेगा, तो वो नेटिव हो जाता है। बट एक हाइब्रिड है तो ये क्या कहता है कि मैं आईओएस भी बना कर दूंगा, तुम्हें मैं एंड्रॉयड भी बना कर दूंगा, और मैं इस प्रोजेक्ट को शिफ्ट कर दूंगा तो यहाँ पे एक और फोल्डर क्रिएट हो जाएगा वेब, तो फिर मुझे वेब का भी मिल जाएगा। तो Flutter एक हाइब्रिड प्लेटफॉर्म है, दोनों चीज़ें बना के देता है, that's why ये दोनों फोल्डर हमारे पास अवेलेबल है। तो चलिए हम फटाफट मेन डॉट डार्ट में आता हूँ, देखते हैं ये कोड हमारा है क्या। एक्चुअली क्या हुआ, सबसे पहला हमारा पैकेज है import package Flutter material dot. Material क्या है? मटेरियल एक google का डिज़ाइन है। google के जो ऐप का आप ये डिज़ाइन देखते हो, ये सारा ये रीडिज़ाइन किया गया था google के द्वारा ऐप को, क्योंकि अब जब पुराने ऐप्स को देखोगे या पुराने एंड्रॉयड को देखोगे, किटकैट एंड ऑल को, तो उसके डिज़ाइंस कुछ अलग थे। बट आप सिमिलैरिटी देखने स्टार्ट देखना स्टार्ट करोगे लॉलीपॉप के बाद से। जब एंड्रॉयड का लॉलीपॉप वर्जन आया उसके बाद से सिमिलैरिटी आपको दिखनी स्टार्ट हो गई होगी यूआई में, क्योंकि google ने एक नया डिज़ाइन इंट्रोड्यूस करा, that is material design. iOS के ऐप्स में आप जो डिज़ाइन देखते हो that is Cupertino design. वो कुपर्टिनो डिज़ाइन होते हैं जो कि एप्पल बनाती है, बट जो मटेरियल डिज़ाइन होता है वो google बनाता है। तो that's why हमने मटेरियल डॉट डार्ट इंपोर्ट करा। अगर हम चाहें तो कुपर्टिनो भी इस जगह इंपोर्ट कर सकते हैं, अगर हम आईओएस पे काम कर रहे हो उस वक्त के लिए, ठीक है, वो भी हम करके देखेंगे। सबसे पहले आया आपका वॉइड मेन रन ऐप। जो आपका रन ऐप कमांड है, ये जो रन ऐप आपका जो फंक्शन है, इस जगह से ही आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होता है। वॉइड मेन क्या है, आप डार्ट प्रोग्रामिंग करते हो और ये डार्ट प्रोग्रामिंग के बेस पे है flutter पूरा, तो वॉइड मेन से ही आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होता है। रन ऐप पे आप आते हो तो माई ऐप, रन ऐप बताता है कि कौन सा सबसे पहला क्लास है जो एग्जीक्यूट करना है, which one class you have to execute firstly. तो सबसे पहले जो हमें क्लास एग्जीक्यूट करना है वो है माई ऐप। अब माई ऐप तो क्लास है, लेकिन हमने इसे एक्सटेंड किया है स्टेटलेस विजिट में। स्टेटलेस विजिट Flutter में दो तरीके के विजिट्स होते हैं। Flutter में कितने तरीके के विजिट होते हैं? Two types of widget, two types of widget होते हैं Flutter में। कौन कौन से? स्टेटलेस एंड स्टेटफुल। तो ये देखो, ये माई ऐप तो हमारा स्टेटलेस विजिट है। Flutter में कितने टाइप के विजिट होते हैं? दो टाइप के विजिट होते हैं। ओवरऑल जितने भी यूआई बिल्ड होते हैं, जब बिल्ड आता है हमारा, इसके अंदर भी जितने ये आ रहे हैं, ये भी एक तरीके का विजिट ही है, ठीक है। लेकिन अगर ओवरऑल विजिट की बात कर ले तो दो तरह के ही विजिट होते हैं, स्टेटलेस एंड स्टेटफुल। तो माई ऐप में हमारा जो पहला क्लास है ये एक स्टेटलेस विजिट बना रहा है, ठीक है। नीचे आप देखोगे ये मटेरियल ऐप के अंदर आकर ये माई होम पेज में जो होम है मटेरियल ऐप का, उसमें ये माई होम पेज को दिखा रहा है। और अगर माई होम पेज क्लास में अगर हम चलें तो ये भी हमारा एक विजिट ही है, बट ये स्टेटफुल विजिट है, ठीक है। ओवरऑल ये सिनेरियो है, दो विजिट्स हमारे बनाए गए। ओवरऑल प्रोजेक्ट क्या है? प्रोजेक्ट कुछ ऐसा बनाया गया है, एक सिंपल से डिज़ाइन है ऐप की। अगर आप इस काउंटर को प्रेस करोगे तो आपका ये इंक्रीमेंट होता दिखाई देगा, ये जो नंबर है ये आपका इंक्रीमेंट होता दिखाई देगा। ये देखो, ये मैं जैसे क्लिक कर रहा हूँ ये नंबर हमारा इंक्रीमेंट हो रहा है। तो that's all, ये सिंपल सा प्रोजेक्ट हमें Flutter ने बना कर दिया है। देखो अब इधर पे हमारा ओवरराइड स्टार्ट होता है। सबसे पहले ये ओवरराइड होता है, ठीक है। कह रहा है this widget is the root of your application. क्यों रूट है? अब ये माई ऐप हमारा क्यों रूट है? मैं चेंज भी कर सकता हूँ। मैं facebook ऐप बना रहा हूँ तो facebook मेन पेज इसको मैं कर दूंगा, बट यहाँ पे मुझे facebook मेन पेज फिर री एडिट करना पड़ेगा। तो ये हमारा रूट है विजिट, ये पहला विजिट है जो कि रन ऐप को बताया जा रहा है। सबसे पहले तुम्हें जो हेड ऑफ the visit है उसे एग्जीक्यूट करो।
फिर हमारा आता है बिल्ड। बिल्ड क्या करता है, इसमें बिल्ड कॉन्टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट होता है। इसमें ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं कि आपके जो विजिट्स अवेलेबल हैं उन सबको एक साथ जब बिल्ड करते हैं, इसमें जैसे कि ये हमारा विजिट दिया गया, बिल्ड लगाकर ऐसे बनाया गया है, तो क्या होता है ना कि इसमें रिटर्न वेरियस टाइप्स के विजिट्स आप कर रहे हो, मटेरियल कर रहे हो, theme data, my home page है, ये सारे विजिट आप इसमें रिटर्न कर रहे हो। तो ये क्या करता है बिल्ड, इन सबको एक जगह बिल्ड करके फिर आपकी वो जो कोडिंग एंड ऑल होता है वो प्रोसेस करके वो आपको दिखाता है, ठीक है। तो हमने सबसे पहले मटेरियल ऐप डाला। मैंने क्या बताया, google ने रीडिज़ाइन करा था और मटेरियल ऐप बनाया था। तो हमने सबसे पहले बोला कि भैया मैं एक मटेरियल ऐप बनाने जा रहा हूँ, यानी कि मैं मटेरियल डिज़ाइन को फॉलो करूँगा। तो ये हमारा हेड ऑफ the visit है। माई ऐप जो था वो क्लास था, उसे हमने स्टेटलेस विजिट बनाया और जो रिटर्न ये कर रहा है एक मटेरियल ऐप ये रिटर्न कर रहा है। टाइटल है Flutter डेमो, आप कुछ भी कर सकते हो, my first app and all कुछ भी कर सकते हो इसको, ठीक है। अब ये थीम डेटा क्या होता है, अभी देखोगे आप ब्लू एंड वाइट का थीम डेटा है, ठीक है। प्राइमरी स्वैच में आपका ये कलर ब्लू दिया गया है। तो ये देखो यहाँ पे क्या लिखता है, this is the theme of your application. आप इसमें जितनी भी थीमिंग एंड ऑल है, टेक्स्ट की कांस्टेंट टेक्स्ट रहे पूरे पूरे डिवाइस में, यानी कि जब भी आप कोडिंग करते हो बार बार टेक्स्ट को डिफाइन नहीं करना है, पूरी थीमिंग कर लो ऐप की कि जब डार्क स्क्रीन हो तो कैसा हो, लाइट स्क्रीन हो तो कैसा हो, मेरे ऐप का कलर ग्रीन हो, ग्रीन है, मेरा थीम जो है मेरे कंपनी का थीम ग्रीन है, तो वो थीमिंग मैं कर लूँगा यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे प्राइमरी स्वैच तो ब्लू किया हुआ है, बट यहाँ पे क्या कर देता हूँ मैं, प्राइमरी कलर कर देता हूँ, प्राइमरी कलर मैं कर देता हूँ कलर्स डॉट ग्रीन, ठीक है। और एसेंट कलर मैं कर देता हूँ कलर्स डॉट वाइट। अब देखो मैं अगर हॉट रिलोड करूँगा इसे तो तुम देखोगे कुछ चेंजेस आएंगे स्क्रीन पे। ये देखो ये सारा हमारा क्या हो गया, ये चेंज आ गया स्क्रीन पे। ये जो हमारा ब्लू था वो क्या हो गया, ब्लू जो था वो हमारा क्या हो गया, अब ग्रीन हो गया। तो मेरे ऐप का थीम अब ग्रीन है, तो सारी चीज़ें अब मेरी ग्रीन में आने लग गई। पूरे ऐप की थीमिंग डार्क मोड में कैसा होगा, लाइट मोड में कैसा होगा, ये हम नेक्स्ट वीडियो में करके देखेंगे। मैं अभी आपको ये समझा रहा हूँ कि ये चीज़ें हैं क्या जो लिखी हुई थी पहले से, जो लिखी हुई थी वो चीज़ें हैं क्या, ठीक है। अब आता है ये my home page क्या है। ये हमारा एक स्टेटफुल विजिट है जो कि आपने क्लास का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा एंड नहीं भी पढ़ा होगा तो कोई बात नहीं है। स्टेटफुल विजिट क्या करता है, स्टेटलेस विजिट जो होता है वो हमारा स्टैटिक होता है। स्टैटिक यानी कि आप कुछ भी क्लिक करोगे तो वो कोई चेंज एंड ऑल आपको दिखाएगा नहीं, शो नहीं करेगा। बट स्टेटफुल विजिट क्या होता है वो आपको शो करेगा। तो हमने यहाँ पे प्लस पे क्लिक करा तो ये तो चेंज हो रहा है, तो यानी कि ये स्टेटफुल विजिट होगा। चलो ठीक है, अच्छी बात है, स्टेटफुल विजिट है। इसमें क्या कोडिंग एंड ऑल की गई है, आ, अभी इनमें जाने से पहले, इन चीज़ों में जाने से पहले मैं इस प्रोजेक्ट को एक बार रिमूव करूंगा, फिर से मैं आपको इस प्रोजेक्ट पर लेकर आऊँगा और ये मैं सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा। थिंग is that कि आप देखोगे यहाँ पे एक स्कैफोल्ड लगा हुआ है। स्कैफोल्ड एक विजिट है Flutter का, फिर से ये एक विजिट है Flutter का।
जिसमें आपको ऐप बार की फंक्शनैलिटी मिलती है, सेफ एरिया की फंक्शनैलिटी मिलती है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको ऐप बार के अंदर ही मिलेगी। आप स्कैफोल्ड पे क्लिक करोगे ऐसे तो ये देखो आ, मैंने वहाँ पर कर्सर रखा तो मुझे ये सारी चीज़ें दिख गई, preferred size, widget and all. ये देखो जो दिख रही है ना ये सारी विजेट, ड्रॉर, आप जो साइड से जो ड्रॉर निकल के आते हैं जिसमें आप देखते हो प्रोफाइल पिक्चर एंड ऑल, इधर पे आप क्लिक करते हो कभी तो इस साइड से ऐसे ड्रॉर निकलता होगा, वो सारी चीज़ें होती हैं। तो इस स्कैफोल्ड हमें वो सारी प्रॉपर्टीज़ देता है यूज़ करने के लिए, ठीक है। एक वक्त के लिए मैं सारी चीज़ें हटाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा कि आ, ये जो बना है ये कैसे बना है, और एक एक करके मैं आपको वो सारी चीज़ें समझाऊंगा। उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें हम देखेंगे, आ, एक छोटा सा हेलो वर्ल्ड लिख कर देखेंगे एंड ऑल, उसके बाद हम इस पे आएंगे, ठीक है। That's all for this video.